Hello dear UPSC aspirants, इस एस्पेक्ट पे मैंने पहले भी बात करी है अपने चैनल पे, और क्योंकि सीज़न ऐसा आ गया है तो मैं आपसे इस एस्पेक्ट पे फिर से बात कर रही हूँ। ये एस्पेक्ट क्या है कि यूट्यूब की जो इंडस्ट्री है वो आपको प्रिपरेशन के लिए बहुत ज़्यादा मिसगाइड कर रही है। ओके, सो अब ये आपको प्रिपरेशन के लिए कैसे मिसगाइड कर रही है तो आई विल टेल यू। देखिए क्या है कि एक्चुअली UPSC preparation में आप कोचिंग वर्सेस यूट्यूब का uh, वो छिड़ गया है। अब देखिए कोचिंग वर्सेस यूट्यूब की लड़ाई है क्या, तो इनका कहने का है कि कोचिंग पे पेड मिसगाइडेंस है और यूट्यूब पे बहुत अच्छा गाइडेंस है। ओके, अब देखिए ये कोचिंग के तो पेड मिसगाइडेंस की बात करेंगे, पहले ये यूट्यूब का गाइडेंस आपके लिए कितना खतरनाक हो सकता है आ, उसके बारे में देखते हैं। अब देखिए देखिए कुछ भी लाइफ में फ्री नहीं होता है, ये जान लीजिए। अगर आपको कभी भी कोई बोल रहा है कि आपको लाइफ में हम ये फ्री दे रहे हैं, तो या तो वो बहुत बड़ा ही स्कैमर है या आप प्रोडक्ट हो। ओके, तो अगर आपको कोई भी बोल रहा है ना कि हम ये फ्री दे रहे हैं, तो वो स्कैमर है या आप प्रोडक्ट हो, इस बात को हमेशा याद रखिएगा। अब देखिए क्या हो रहा है यूट्यूब पे, आपको वो कोई भी वीडियो बना करके दिखा देंगे, उसमें बोलेंगे कि सत्तर परसेंट क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, या ये एलिमिनेशन ट्रिक आप अगर मास्टर कर लोगे तो आपका यूपीएससी प्री डेफिनेटली निकल जाएगा। या आप करिए कोई भी बुक, कोई भी सब्जेक्ट को आपको पाँच दिन से ज़्यादा नहीं देना है, पाँच दिन में आप पूरा एनवायरनमेंट, इकोनॉमी, ज्योग्राफी सब खत्म कर सकते हैं। ओके, तो देखिए ये चीज़ें क्या है ना, बहुत ज़्यादा मिसगाइड कर रही है, ये बहुत ही बड़ा मिसगाइडेंस है। ओके, देखिए कोई भी ऐसा सोर्स नहीं है जिससे सत्तर परसेंट क्वेश्चन आएंगे। क्वेश्चन क्यों किसी से सत्तर परसेंट नहीं आएंगे? क्योंकि उनको diversity of the question include करनी है। देखिए one of the most toughest exam है UPSC, one of the most toughest है, आई एम नॉट सेइंग कि टफेस्ट है, one of the most toughest exam है, उसको भी चाहिए ऐसा एस्पिरेंट जो कंसिस्टेंसी से हार्ड वर्क करते हुए आए। अच्छा आप ये बात बताइए कि अगर आप चाहते हैं कि पचास दिन में पढ़ के आप यूपीएससी का प्री ना सिर्फ है ना क्वालिफाई कर जाए बल्कि उसमें सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन कर जाए, तो क्या एक बहुत ही लॉजिकल बात है। तो फिर उस उस बंदे का क्या जो कंसिस्टेंसी से काम कर रहा है वो क्या बेवकूफ़ है? वो बिल्कुल भी बेवकूफ़ नहीं है। ओके, तो अ, ये यूट्यूबर्स ऐसा बोलते हैं कि आपको हार्ड वर्क करने की बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं है। ओके, तो देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि यूपीएससी हार्ड वर्क नहीं लेती, डेफिनेटली एक स्मार्ट वर्क लेती है यूपीएससी, लेकिन स्मार्ट वर्क का मतलब ये नहीं है कि आप इतना है ना इतना कम समझे UPSC को, इतना कम आके एग्जाम का लेवल कि आप बिल्कुल ही ये सोचने लगे कि पाँच दिन में हम ये बुक भी पढ़ लेंगे, पाँच दिन में हम वो बुक भी पढ़ लेंगे और पाँच दिन में हम ये बुक भी पढ़ लेंगे। अब वो इंसान आपको पाँच दिन में वो बुक पढ़ा पढ़ने या पढ़ाने के लिए क्यों कह रहा है? क्योंकि उसने ऑलरेडी सौ दिन लगा करके वो टॉपिक को मास्टर किया है और वो सौ दिन लगा करके उसने जब वो टॉपिक को मास्टर किया, जब वो दूसरी, तीसरी, चौथी बार उसको रिवाइज करता है तो उसका पाँच दिन में हो जाता है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि उस उस टॉपिक का जो सॉफ्टवेयर है वो आपके दिमाग में पाँच दिन में बन जाएगा। ओके, तो ये बात बहुत ही अच्छे से ध्यान रखिए कि आपको अपने पॉलिटी के बेसिक्स, ओके, हिस्ट्री के बेसिक्स, आपको अपने इकोनॉमी के बेसिक्स, आपको अपने एनवायरनमेंट के बेसिक्स, आपको करंट अफेयर्स की एक अच्छी खासी समझ, क्या ये सब नहीं डेवलप करनी पड़ेगी? ये करनी पड़ेगी। और पाँच दिन में तो इनके सिलेबस भी नहीं देखे जाते, तो ये प्रिपेयर तो कहाँ से ही होंगे। ओके, तो ये प्रिपेयर तो बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो इस तरीके के स्कैम में बिल्कुल भी मत फंसिए। ओके, इस तरीके के स्कैम में बिल्कुल भी मत फंसिए। अब मैं बोल रही हूँ कि वो स्कैमर है या नहीं है, लेकिन आप प्रोडक्ट जरूर हो इन वीडियोस के। आप प्रोडक्ट इसलिए हो इन वीडियोस के because they want your watch time और आप उनको वॉच टाइम दे रहे हो। एंड अल्टीमेटली सब कुछ देखने के बाद उसमें कुछ भी बाहर नहीं निकलेगा। उन्हीं के कुछ आपस में दोस्त उनको नीचे इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करेंगे ना कि आपको लगेगा कि हाँ यहाँ पे तो वाकई सोल्यूशन है। क्योंकि यूट्यूब का बेसिकली मैकेनिज्म क्या है कि हम किसी वीडियो पे क्लिक करते हैं जहाँ पे हमको लगता है कि हमारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिलेगा, क्लिक करने के बाद हम डायरेक्टली कमेंट सेक्शन के पास जाते हैं। तो जब हम कमेंट सेक्शन में देखते हैं कि हाँ इसमें लोगों को सोल्यूशन मिला है तो हम उस चीज़ पे बिलीव करने लगते हैं। लेकिन देखिए, आपने UPSC preparation की जब आपने UPSC preparation को जब कमिट किया था तो आपने दो चीज़ें कमिट की हैं। आपने अपने लाइफ के सबसे प्रोडक्टिव ईयर्स कमिट किए हुए हैं और दूसरी चीज़ आपने कमिट करी हुई है, या तो आप अगर जॉब कर रहे हैं तो उस जॉब में आप हाफ हार्टेडली करोगे और आपने अपना जो इम्प्रूवमेंट या ग्रोथ का टाइम है या जो एंजॉयमेंट का टाइम है वो UPSC को दिया हुआ है। ओके, तो फिर आपको ये चीज़ कैसे लग गई कि ये चीज़ तीन दिन में हो जाएगी या पाँच दिन में हो जाएगी? ओके, तो ये बिल्कुल भी ट्रू नहीं है। इस तरीके के वीडियोस बनाना बहुत ही ज़्यादा छल है आ, किसी भी UPSC एस्पिरेंट से। ओके, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हाँ UPSC की तैयारी को दो साल लगते हैं, तीन साल लगते हैं या दस साल लगते हैं। ओके, लेकिन UPSC की तैयारी को एक से डेढ़ साल, one to one point five years जबर ज़रूर ही लगते हैं। अगर आप देखेंगे इशिता किशोर हैं तो क्या आपको लगता है कि इतने अच्छे कॉलेज से पढ़ी हुई लड़की एक वीक स्टूडेंट रही होगी, इसलिए वो एक अटेम्प्ट में नहीं कर पाई, इसलिए उसे थर्ड अटेम्प्ट में उसका प्रीलिम्स क्लियर हुआ? ओके, तो नहीं है, ऐसा नहीं है। सारा दिल्ली में रहने के बाद भी, दिल्ली में होम टाउन होने के बाद भी, एक अच्छे बैकग्राउंड से आने के बाद भी और सारे रिसोर्सेज होने के बाद भी उन्होंने मेहनत करी। जब उन्होंने मेहनत करी तो फिर उसको उनका रिजल्ट मिला। ओके, फिर उसको इनका रिजल्ट मिला। ओके, तो अगर आप देखेंगे प्रीलिम्स के लिए तो देखिए one to one point five years की मेहनत डेफिनेटली लगती है। एक चीज होती है कि आंसर मेंस में आंसर राइटिंग का एक आर्ट होता है, किसी किसी में वो आर्ट इनबिल्ट होता है। ओके, तो वो इनबिल्ट आर्ट के कारण क्या होता है ना कि किसी का मेंस जल्दी निकल जाता है, किसी का मेंस, अ, कम, अ, मतलब, अ, किसी का मेंस को निकलने में काफी टाइम लग जाता है। ओके, तो वो उस चीज की बात है, बट आपको ये one to one point five years की कंसिस्टेंट मेहनत लगेगी, जिसमें आपको अपनी बेसिक बुक्स पढ़नी है बार-बार, उनको रिवाइज करना है एंड ये सारी चीजें। Second thing is about the elimination techniques. तो जितनी भी एलिमिनेशन टेक्निक मार्केट में मास्टर करी जा रही हैं वो कुछ भी नहीं है, it's all common sense. Okay, वो कुछ भी नहीं है, इट्स ऑल कॉमन सेंस। तो अगर देखिए मुझे किसी बारे में इंफॉर्मेशन है एंड अगर वो इंफॉर्मेशन से कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स मुझे पता चल रहे हैं जो कि गलत हैं, तो कोई भी लॉजिकल इंसान जो होगा वो अगर इस तरीके का कॉम्बिनेशन बन रहा होगा कि उस स्टेटमेंट की मदद से बाकी सारे ऑप्शंस एलिमिनेट किए जा सकते हैं तो वो कर लेगा। तो देखिए जो खुद का नॉलेज है या जो खुद का इंफॉर्मेशन है वो ये बता करके मार्केट किया जा रहा है कि ये, ये एलिमिनेशन टेक्निक है और ये आपके काम में आती है। ओके, तो देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लास्ट ईयर जब प्रीलिम्स होने वाला था तो I was regularly talking to some people और देखिए मेरा एक नॉलेज बेस था, उस हिसाब से मैं चीज़ें एलिमिनेट करती थी and there were some students कि उन्होंने रेगुलरली पढ़ाई करी, उनका एक नॉलेज बेस था, तो वो उस हिसाब से चीज़ों को एलिमिनेट करके और उन्होंने क्वेश्चंस को सही बनाया, अपना प्रीलिम्स निकाला। जब तक आपको उस टॉपिक के बारे में नॉलेज नहीं होगी, ओके, या और थोड़ा सा कॉमन सेंस नहीं होगा, तो ये एलिमिनेशन टेक्निक का कोई मतलब नहीं बनता। एलिमिनेशन टेक्निक एक इंटरनल एप्टीट्यूड है और वो इंटरनल एप्टीट्यूड डेवलप किया हो-, किया जाता है। वो इंटरनल एप्टीट्यूड ऐसा नहीं होता है, it's not a thing that it can be sold like you come and watch my video and I can deliver you internal aptitude. आप इस बात को बहुत अच्छे से समझिए कि UPSC या कोई भी एग्जाम या स्किल या स्पोर्ट्स इस तरीके का है कि आपको उसके लिए अपना समय दे करके मेहनत दे करके, कंसिस्टेंसी दे करके और एक कूल माइंडसेट बना करके आपको इसको मास्टर करना होता है। ओके, अगर देखिए ऐसे होता कि कोई टेक्निक से ही सब कुछ हो रहा होता तो सचिन तेंदुलकर ने अपने बच्चे को टेक्निक बता दी होते how to be a great batsman. Okay, तो वो, वो क्यों नहीं बन जाते how to be a very great batsman? Why there is Virat Kohli या फिर कोई रिंकू यादव किसी कोने से आ जाता है जिनको बचपन से कभी सचिन तेंदुलकर का एक्सेस ही ना मिला होगा, और उनके बच्चे, why is not a Sara Tendulkar a very, uh, good, uh, um, sportsman? नहीं ना, because see, uh, Sachin Tendulkar has worked on himself very consistently. अगर आप देखोगे सो, uh, कपिल देव के बारे में अगर आपने सुना हो तो ही ऑलवेज यूज टू टेल कि Sachin Tendulkar use to practice even after every match. Okay, हर मैच हो गया, शाम में सचिन तेंदुलकर वापस ग्राउंड में पहुँच जाते थे प्रैक्टिस करने के लिए। तो, अ, देखिए, अम, उस लेवल का क्रिकेट खेलने जितनी मेहनत नहीं लगती है UPSC में। UPSC में अगर आप अपना कंसिस्टेंट 6 से 8 घंटे का हार्डवर्क करेंगे तो आपका एग्जाम्स निकलेगा। लेकिन अगर आप बिलीव करेंगे कि ये टेक्निक है तो, अ, बिल्कुल भी यहाँ पे ना दिक्कत हो जाएगी, बिकॉज वो माइंडसेट ही खराब हो जाएगा। अच्छा, यही वो लोग हैं जिन्होंने कभी UPSC के क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस नहीं डाले। ओके, कभी भी उन्होंने बताया ही नहीं कि ये सॉल्यूशन है या यहाँ से क्वेश्चन आया। अगर ऐसा होता तो उन्हें तुरंत सॉल्यूशन डालने चाहिए थे, है ना, कि ये मेरी एलिमिनेशन टेक्निक है और इसी टेक्निक से ये क्वेश्चन सॉल्व हुआ है। तो ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ। देखिए, मुझे कुछ नहीं है, आप ही के फायदे के लिए बोल रही हूँ कि ये एक बहुत ही, अ, खतरनाक माइंडसेट है जो आपके ईयर्स रुइन कर सकता है। तो इन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान मत दीजिए। Uh, this video was just to like enlighten you on the fact कि बिल्कुल भी इस तरीके के shortcuts पे मत जाइए। देखिए, अ, एक चीज़ होती है यहाँ पे स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क का क्या मतलब है, I will tell you. Smart work का मतलब है कि आप वही बुक्स पढ़े जिनमें ऐसा कंटेंट हो जिसकी एग्जाम में आने की सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी हो। ओके, फॉर एग्जाम्पल स्पेक्ट्रम है। अगर देखिए क्या होता है ना कि, अ, एक ज़माना था जब मॉडर्न हिस्ट्री से रेगुलरली आपको 5 से 6 क्वेश्चन मिल जाते थे और वो क्वेश्चन स्पेक्ट्रम से डेफिनेटली बन जाते थे। अब देखिए क्या है कि कुछ क्वेश्चन आ जाएँगे प्लासी टू पार्टीशन से, कुछ क्वेश्चन आ जाएँगे लेट्स से, अ, अ, बिपिन चंद्रा से। ओके, तो बट क्या आप एक, एक, अम, अ, सब्जेक्ट जिसमें 5 से 6 क्वेश्चन आते हैं, अब तो कम भी हो गए हैं 3 से 4, क्या आप उसके लिए 3 बुक पढ़ेंगे? 3 क्वेश्चन के लिए आप क्या 3 बुक पढ़ेंगे? नहीं ना।
आप क्या करेंगे, स्पेक्ट्रम पे ही रिलाई करेंगे, कुछ एलिमिनेट होगा तो कर लेंगे, ओके। और देखिए प्लासी टू पार्टीशन या बिपिन चंद्रा जैसे जहाँ से जो क्वेश्चन आ रहे हैं, अगर वो आ भी जाते हैं और आपको नहीं भी बनता है तो उससे आपका सिलेक्शन नहीं डिसाइड होता, ओके। क्यों? बिकॉज देखिए वो तो सबको ही नहीं बने होंगे, बिकॉज ज्यादातर लोग तो वो वीडियोस देख रहे हैं ना जहाँ पे बिना पढ़े सी सैट या बिना पढ़े, अ, कोई भी एग्जाम कैसे क्लियर करे, इस तरीके के वीडियोस दिए जा रहे हैं, ओके। सो ये डेफिनेटली कंपटीशन तो कम कर रहे हैं ये वीडियोस, ये वीडियोस इसी तरीके से बस हेल्प कर रहे हैं कि वो कंपटीशन कम कर रहे हैं आपका, ओके। तो इस तरीके के ट्रैप में बिल्कुल मत फंसिए। Again and again whoever be my viewers, मैं इनको ये बताना चाहती हूँ कि बहुत ज़्यादा शॉर्टकट नहीं है, आपको एक बार तो सिलेबस कंप्लीट करके उसके रिविजन्स देने पड़ेंगे। UPSC तो आपके पढ़े पढ़ाए एमसीक्यूज में आपको फंसा लेगा, तो फिर वो एलिमिनेशन टेक्निक्स तो बहुत दूर की बात है, ऑलराइट। तो देखिए क्या होता है ना, वो एस्पिरेंट्स भी कुछ ऐसे हैं जो ये सब टेक्निक्स को मार्केट कर रहे हैं कि आपने खुद तीन चार साल बाद आपके प्रीलिम्स क्लियर होना चालू हुए, है ना, तब आपको ध्यान आया कि नहीं ये तो एलिमिनेशन टेक्निक थी। अरे भाई आपने तीन चार साल इतनी ज्यादा मेहनत कर चुकी है, फिर आपको यार नॉलेज हो गया है तो आप उससे सब कुछ कर ले रहे हो। अब आप दूसरे बंदे को बोलते हो कि नहीं ये तो पाँच मिनट का ही काम है, ओके। तो ऐसा नहीं है, this is not true at all. So this is my advice to you all कि अपने कंसिस्टेंट हार्ड वर्क पे बिलीव करिए। देखिए क्या होगा कि, अ, स्टैटिक कंप्लीट करिए, करंट अफेयर्स कंप्लीट करिए। अगर देखिए प्रीलिम्स तक आपका सब कुछ नहीं कंप्लीट हो रहा है, हो पा रहा है किसी वजह से, तो देखिए क्या करिए, अपना कंसिस्टेंसी मेंटेन करके रखिए। बिकॉज देखिए कोई भी UPSC के साइकिल से एक साल में बाहर नहीं निकल जाता है, ये काफ़ी बड़ा ट्रुथ है। आइदर आप कॉलेज के टाइम से प्रिपरेशन कर रहे हो तो फिर तो वो आपका एक साल नहीं कहलाता है ना, लेकिन अगर आप कॉलेज के टाइम से प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो तो डेफिनेटली आप ये मान के चलो कि वन टू टू इयर्स आपको लग जाएँगे प्रिपरेशन को पूरा कंप्लीट करने में। अगर आप बहुत ही ज़्यादा कंसिस्टेंट रहते हो अपने फर्स्ट ईयर में, डेफिनेटली आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, आपके, अ, एमसीक्यू सॉल्व हो जाएँगे एंड आप प्रीलिम्स क्लियर कर लोगे। मेंस भी आंसर राइटिंग से कवर किया जा सकता है, बट इन सभी चीज़ों में मेहनत लगती है, शॉर्ट tricks नहीं लगती है। गाइडेंस एक चीज़ होती है, वो ये होता है कि आपको क्या पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है, वो बताया जा सकता है। हार्ड वर्क आप ही को करना पड़ेगा और ये जो मार्केट में tricks हैं, this is just a clickbait and you should be aware of them. Alright, so this is what I am telling you. Um, okay, then we'll meet in the next video. All the best to all UPSC aspirants. UPSC aspirants, be, um, aware of scammers. Okay.